वीडियो में बात करेंगे Abdominoplasty या tummy tuck क्या है, किन पेशेंट्स को करवाना चाहिए, इसकी Recovery कैसे होती है और क्या इसमें प्रिकॉशन रखने चाहिए। नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे tummy tuck या Abdominoplasty के बारे में। ये दोनों एक ही प्रोसीजर के नाम है। Tummy tuck कॉमन नेम है और Abdominoplasty इसका टेक्निकल नेम है। सो इस ऑपरेशन में अगर पेट के निचले हिस्से में फैट ज़्यादा है और वो एप्रन की तरह आपके पेट जो है वो नीचे को लटक रहा है, तो उन कंडीशंस में ये एक अच्छी ऑप्शन है, बिकॉज ऐसी कंडीशंस में प्योर लाइपोसक्शन से हम अगर फैट निकाल देते हैं तो स्किन फिर भी लूज ही रहेगी और आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। सो इन केसेस में या तो प्योर Abdominoplasty या tummy tuck किया जा सकता है या कुछ हद तक इसमें हम लाइपोसक्शन भी कंबाइन कर सकते हैं उन हिस्सों से फैट निकालने के लिए जो हम इसमें रिमूव नहीं करने वाले। इसमें पेट के लोअर हिस्से में एक लंबा इंसिजन दिया जाता है और नापा जाता है कि ऊपर का हिस्सा कितना एक्सेस है, उसके हिसाब से एक ऊपर के हिस्से में भी कट लगाया जाता है और पूरा का पूरा एरिया मोबिलाइज करके इन्हें आपस में जोड़ दिया जाता है ताकि आपको एक फ्लैट एब्डोमिनल लाइन मिले। इसकी Recovery काफ़ी क्विक है, आप एक या दो दिन में घर वापस जा सकते हैं, अपना रूटीन एक्टिविटी में वापस आ सकते हैं। सिर्फ हैवी एक्टिविटी को कुछ दिनों के लिए अवॉइड किया जाता है। जो स्किन इंसिजन्स हैं वो बहुत नीचे होने की वजह से आपके नॉर्मल जो क्लोथिंग है उसमें हाइड हो जाते हैं और आपको परेशान नहीं करते। ज़्यादातर केसेस में स्किन के स्टिचेस भी अंदर ही लगाए जाते हैं ताकि आपको इन्हें निकलवाना भी ना पड़े। Abdominoplasty डायरेक्टली भी की जा सकती है अगर आपका बाकी का बॉडी का हिस्सा बिल्कुल सही है, लेकिन अगर आपका बाकी बॉडी भी बहुत हेल्दी है, वेट बहुत ज़्यादा है, बीएमआई ज़्यादा है, तो पहले आप Bariatric Surgery करवा सकते हैं। उसके बाद अगर ज़रूरत पड़े तब हम एक या डेढ़ साल के बाद tummy tuck या Abdominoplasty भी कर सकते हैं। Tummy tuck के बाद आपको अपने वुंड का ध्यान रखना है, इसमें इन्फेक्शन ना हो तो जैसे डॉक्टर्स बोल रहे हैं इसके ड्रेसिंग करवाइए। इस वुंड का कलर अच्छा रहे उसके लिए इसे धूप से बचाना है। अगर डॉक्टर्स प्रेस्क्राइब करते हैं कोई स्पेशल ऑइंटमेंट, सनस्क्रीन्स वगैरह ताकि इसका निशान का जो कलर है वो डार्क ना हो, तो वो सब भी आपको लगाते रहना है ताकि इसका जो इवेंचुअल स्कार है वो बहुत मिनिमली आपको नज़र आए। सो आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको tummy tuck और Abdominoplasty के बारे में आइडिया मिला होगा। ये प्योर लाइपोसक्शन और बेरियाट्रिक से कैसे डिफरेंट है वो भी आपको आइडिया लगा होगा और आप एक अच्छा डिसीजन ले पाएंगे। Do like, subscribe and share our video and we hope you live a healthy life ahead. Thank you.